हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग क्लास 10th mathematics का थर्ड चैप्टर कर रहे हैं, linear equation in two variables. Last class में इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन के ऊपर हमने क्वेश्चंस किए थे, आज भी वही करेंगे। ठीक है, चलो मैं क्वेश्चन बोर्ड पे लिखता हूँ, बोर्ड पे आते हैं। चलिए भाई क्वेश्चन लिखें। अब क्वेश्चन है two x plus three y equals to seven, फिर है p plus q x plus two p minus q y equals to twenty one. ठीक है, ये दो इक्वेशंस आपके सामने हैं। क्वेश्चन नहीं लिख रहा हूं ऊपर, बोल रहा हूं, राइट। क्वेश्चन क्या है? The given system of equation has infinitely many solution. You have to find out the value of P and Q. ये जो आपको सिस्टम ऑफ इक्वेशन दे रखा है, इसमें पता नहीं लगाना, गिवन है कि इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन है। You have to find out the value of P and Q. आपको P और Q की वैल्यू निकालनी है। करें, तरीका वही है, सेम करते हैं। देखो, चलिए सबसे पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करेंगे, करते हैं। ये आ गया टू एक्स, ये आ गया यहाँ पर थ्री वाई, इसको इधर ले आते हैं, साइन चेंज हो जाएगा, minus seven equals to zero. ऐसे क्यों लिख रहा हूं, कई बार डिस्कस हो चुका है। P plus q x, second equation two p minus q y, ठीक है, फिर इधर ले आते हैं minus twenty one equals to zero. ठीक है भाई, ये स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज हो गया है। अब नेक्स्ट स्टेप लिखते हैं, by comparing above equations with ax plus by plus c equals to 0, we get, करें कंपेयर, चलिए इसको इससे कंपेयर करते हैं।
X equals to a, x equals to 2, a equals to 2, y equals to b, y equals to 3, b equals to 3, c minus 7, c equals to minus 7. इधर आ जाते हैं, x equals to a, right, तो इधर आ जाएगा a equals to p plus q, y equals to b, तो b equals to 2p minus q, right, and c equals to minus 21. ठीक है, अब नंबरिंग कर देते हैं फर्स्ट इक्वेशन ताकि पता लग जाए। 1, सेकेंड इक्वेशन के लिए हमने 2 लिख दिया। अब हमसे क्या बोल रहे हैं, अब हमसे बोल रहे हैं the given system of equations has infinitely many solutions. ठीक है, ऐसा क्वेश्चन में क्या है, गिवन है कि इसमें इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन है। अगर ऐसा गिवन है तो that means क्या होगा, a one upon a two equals to b one upon b two equals to c one upon c two. ठीक है, वैल्यू रख दें, हम्म, चलो इधर रख देंगे, यहाँ पे थोड़ा स्पेस कम है, पॉज करें, इसको लिख लें, फिर मैं आगे बताता हूँ। चलिए वैल्यू रखते हैं। देखो ए वन की वैल्यू है 2, ए टू की वैल्यू है p plus q, फिर b one three, b two two p minus q, फिर c one minus seven, c two minus twenty one, right. Minus से minus cancel, seven into three twenty one. एक स्टेप और लिख देता हूँ, two upon p plus q equals to three upon two p minus q equals to one upon three.
ठीक है, अब आप देखो यहां पर भी हमें क्या करना है, जैसे हमने लास्ट क्लास में किया था। क्या किया था हमने, केस वन केस टू लिया था, वही यहां पर करना है। ठीक है, फाइन, पर थोड़ा सा ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखना है बताता हूं। जैसे केस वन, ओके, मैं इस तरफ रब कर देता हूं, थोड़ी थोड़ी जगह मिल जाएगी। क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा है, कई बार रब करना पड़ेगा, आप साथ साथ में लिखते जाइएगा। आप लिखेंगे तो थोड़ा सा आपकी आंखों को भी रेस्ट मिलेगा। ठीक है, चलिए केस वन, मैंने इसको लिया और इसको लिया, मतलब मैंने एक पार्ट वो लिया जिसमें वेरिएबल्स थे और एक पार्ट वो लिया जिसमें कांस्टेंट, मतलब कोई वेरिएबल नहीं था। ठीक है, तो देखिएगा two upon P plus Q equals to one upon three, मैंने इस रिलेशन को लिया। ठीक है, तो मेरे को यहां पर केस लेना है, केस फर्स्ट, तो मैंने इन दोनों को लिया, इसको और कांस्टेंट को। और अगर केस टू लूंगा तो मैं किसको लूंगा, इसको और कांस्टेंट को, इन दोनों को नहीं लूंगा, क्योंकि इन दोनों को लेते ही क्या हो जाएगा, राइट, पी और क्यू मल्टीप्लाई हो जाएंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगा। तो अभी तो हम लीनियर पढ़ रहे हैं, तो हमारे लिए दिक्कत हो जाएगी। तो आप भी एग्जाम में ऐसा ही करना, ठीक है, दो ही केसेस लेने अपने को, थर्ड केस में नहीं जाना है, दो केस से हमारा आंसर फाइनल हो जाता है। तो आप कौन से दो केसेस लेंगे, एक तो वेरिएबल कांस्टेंट, फिर केस टू लोगे तो वेरिएबल कांस्टेंट, इन दोनों को नहीं लेना। ओके, ले सकते हो, इन दोनों को भी लेने में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, राइट, आप ले सकते हो, ठीक है, राइट, पर हमारा काम इससे आसान हो जाएगा। बस में आ रही है, ठीक है, राइट, फाइन। तो फिलहाल इस वाली इक्वेशन में तो क्वाड्रेटिक नहीं बन रहा, ये इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये इससे हो जाएगा, ओके फाइन। पर कई केसेस आगे आएंगे तो वहां पर ऐसी दिक्कत हो सकती है, पॉसिबल है अगर ऊपर हुआ तो वैल्यू, ओके फाइन। तो मैं अपनी दोबारा बात को फाइनल करता हूं, ठीक है। आप क्या करें, कोशिश करें एक वेरिएबल एक कांस्टेंट वाला केस वन, वेरिएबल कांस्टेंट वाला केस टू, मतलब आपकी पहली कोशिश यही होनी चाहिए। पर अगर आप तीनों ही जगह वेरिएबल हो तो फिर तो देखो कुछ नहीं कर सकते। बस में आ गई, चलो, तो that means यहां पर हमने इसको लिया और इसको लिया, करें मल्टीप्लाई, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, P plus Q equals to six. ये इससे मल्टीप्लाई हुआ वन तो सेम आ गया, ये इससे मल्टीप्लाई हुआ सिक्स। इसको नेम दे दिया मैंने इक्वेशन वन। ठीक है, बात में आ गई। चलिए अब लेते हैं हम लोग केस टू, कुछ अलग तरीके से सॉल्व हो रहा है। इन दोनों को लिया, देखो three upon two P minus Q equals to one upon three, cross multiply कर लें, ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो two P minus Q equals to nine, ये आ गया इक्वेशन टू। ओके, बस में आ गई। अब दो इक्वेशंस बन गई है, थर्ड की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो अगर हमें चूज करना हो दो तो हमने ये चूज किए, इससे हमारा काम सिंपल हो गया। ठीक है, चलिए अब इसको आगे करते हैं। कैसे करना है, हमारे पास एक इक्वेशन ये बन गई, एक इक्वेशन ये बन गई, दोनों को मैं दोबारा लिख देता हूं यहां पर, और p plus q equals to six, two p minus q equals to nine, ये आपकी इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है। अब आप इसको क्या करें, सॉल्व करें, और सॉल्व करके किसकी वैल्यू निकाल लें, p और q की वैल्यू निकाल सकते हैं। बस में आ गई, ठीक है, राइट। चलो सॉल्व करें इसको, इसको रब कर देता हूं मैं यहाँ पर। ओके, इसके बाद मैंने यहाँ पर सॉल्व करना है। सॉल्व करने के लिए तीन मेथड हैं, substitution, elimination, cross multiplication. I will go for elimination method. ठीक है, आप देखो यहाँ पर q का कोएफिशिएंट इक्वल है, अपोजिट साइन है तो ऐड कर देते हैं। ठीक है, right, by adding above equations we get, add करते हैं p plus q equals to six, two p minus q equals to nine. Add करेंगे तो नीचे साइन चेंज नहीं होते, ये cancel, two p plus p three p, nine plus six fifteen, p equals to fifteen upon three, that is p equals to five, right. अब आप देखो ये p की वैल्यू इक्वेशन वन और टू कहीं पे भी रख सकते हैं, हम वन में रख लेते हैं, है ना, वो स्टेटमेंट भी लिख देता हूँ। By Substituting the value of P in equation 1, equation 1 में रखते हैं। ये इक्वेशन 1 है, इसमें हमने रख दिया p की वैल्यू 5, ठीक है, इक्वेशन 1 में p की वैल्यू 5 रख दिया, तो q equals to कितना हो जाएगा, 6 माइनस 5, तो q equals to कितना हो गया, 1, राइट। तो हम लिख देते हैं final statement, therefore for p equals to 5 and q equals to 1, the given system of equations has infinitely many solutions. इस तरह से हमारा आंसर पूरा हुआ, ठीक है। तो P और Q की वैल्यू निकालनी थी, देखो तो हम इस तरह से करेंगे और निकाल लेंगे। और क्वेश्चंस ऐसा भी हो सकता है, मतलब इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन का क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है, ठीक है। तो इस तरह से अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस आएंगे, आपको राइट अपनी इंटेलिजेंसी लगानी है और सॉल्व करना है। तो मैं आपको शीट में क्वेश्चन दूंगा, आप उससे सॉल्व करिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मैं हटता हूँ इसको, आ, आप पॉज करके एक बार लिख लें। ओके, तो इस तरह से हमने इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन के ऊपर तीन क्वेश्चंस कर लिए डिफरेंट। अब आपको प्रैक्टिस ज़रूर करना है, ठीक है, प्रैक्टिस करना है, डाउट पूछना है, राइट। प्रैक्टिस करेंगे, डाउट पूछेंगे तो ही आपको चीज़ें क्लियर होंगी, अदरवाइज नहीं होंगी। ओके, चलिए भाई, नेक्स्ट मैं लिख रहा हूं यहां पर इक्वेशन, देखिएगा, x minus k y equals to 2। फिर दे रखा है सेकेंड इक्वेशन है three x plus two y equals to minus five, right. ये बोर्ड पे इक्वेशन दे रखी है, ऊपर क्वेश्चन नहीं लिखा है, मैं बोल रहा हूं। The given system of equation has unique solution.
इसमें यूनिक सॉल्यूशन है and you have to find out the value of k. आपको यहाँ पर k की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो चेंज हो गया है ना, अब हम यूनिक सॉल्यूशन के ऊपर कर रहे हैं। ओके, चलो करते हैं। जो भी है करना वही है। सबसे पहले standard form, x plus minus k y plus minus two equals to zero, plus और माइनस माइनस, इधर भी वही। सेकेंड इक्वेशन में आते हैं, three x plus two y plus five equals to zero, ये माइनस इधर आकर प्लस, हमें तो यहाँ पर प्लस चाहिए हर जगह, ठीक है। फिर वही करेंगे by comparing above equations with ax plus by plus c equals to 0, we get, चलो कंपेयर करते हैं। फर्स्ट इक्वेशन फर्स्ट इक्वेशन को कंपेयर करते हैं, x के साथ a, x के साथ कुछ भी नहीं है तो 1, तो a equals to 1, y के साथ b, y के साथ minus k, b equals to minus k, c minus two, c equals to minus two, x के साथ a, x के साथ 3, a equals to 3, फिर b equals to 2, y के साथ b, y के साथ 2 and c equals to 5। ये फर्स्ट इक्वेशन है तो सब जगह 1 लगा देते हैं, सेकेंड तो सब जगह 2। अब हमसे क्या बोला गया, the given system of equation has unique solution, right, fine. हमें क्या बोला गया कि यहां पर इसमें यूनिक सॉल्यूशन है, पता नहीं लगाना, दे रखा है कि यूनिक सॉल्यूशन है। तो हम जानते हैं अगर यूनिक सॉल्यूशन होगा तो a one upon a two not equals to b one upon b two, ये कंडीशन है यूनिक सॉल्यूशन, नॉट इक्वल्स वाला साइन है, ठीक है, राइट। चलो करते हैं, a one upon a two कहाँ गया अभी हमारा a one upon a two, ये रहा one upon three, right, not equals to b one upon b two minus k upon two, ठीक है। कैसे सॉल्व करेंगे, ओके, उसके लिए मैं थोड़ा सा हटता हूं, आप पॉज करके देख लो इसको।
चलिए आगे चलते हैं। ओके, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, minus k upon two not equals to one upon three, right. L H S R H S, R H S L H S हो गए। अच्छा, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ना, के माइनस टू, समझ रहे हैं? माइनस साइन ऊपर है तो नीचे भी लगा सकते हैं, मैंने बताया था, बीच में भी लगा सकते हैं, एक ही बात है। ओके, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि not equals to minus two by three. समझ में आ गया होगा कि ये कैसे आया, ठीक है। तो भाई हमारा जो आंसर आया वो k not equals to minus two by three आया। हमने सॉल्व कर लिया, सिंपल सा क्वेश्चन था, सॉल्व कर लिया। अब ये आ रहा है, तो इस आंसर को हम कैसे समझें, क्योंकि अभी तक तो हमने आंसर इक्वल में देखे, k equals to six, p equals to five. अब पहली बार ऐसा आ रहा है, आंसर क्या आ रहा है, k not equals to minus two by three. तो इस आंसर को हम कैसे इंटरप्रेट करेंगे, राइट? तो इस आंसर को कैसे इंटरप्रेट करेंगे कि जो हमें गिवन सिस्टम ऑफ इक्वेशन दे रखी है उसमें आप k की वैल्यू कुछ भी रख लो, कुछ भी रखो k की value except minus two by three. कुछ भी मतलब मैं रियल नंबर्स की बात कर रहा हूं, क्लास टेन तक की, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, इस आंसर को कैसे इंटरप्रेट करेंगे कि आप k की वैल्यू कुछ भी रख लो, आंसर हमेशा क्या आएगा, unique solution except minus two by three. Minus two by three नहीं रखना है। मैं लिखता हूं यहां पर, है ना, इस आंसर को इधर लिखता हूं, थोड़ा अच्छे से दिख जाएगा। फाइनल स्टेटमेंट लिख रहा हूं, देखो, चलो लिखते हैं। The given system of linear equation will have unique solution, unique solution for any value of k except minus two by three, right. मतलब अगर आप चाहते हो कि जो आपको इक्वेशंस गिवन है उसमें यूनिक सॉल्यूशन हो, तो k की वैल्यू आप कुछ भी रख दो, any value of k except minus two by three, minus two by three को छोड़कर, राइट। तो यूनिक सॉल्यूशन में आपको इस तरह से आंसर्स देने होंगे, ठीक है, फाइन। तो आज हमने यूनिक सॉल्यूशन भी किया, infinitely solution, uh, infinitely many solution का एक क्वेश्चन भी किया। वर्कशीट अटैच होगी, राइट, उसको करिएगा। नेक्स्ट क्लास में दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें और सबसे इंपॉर्टेंट अपना ध्यान रखें। बाय।